हलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीरियल कुंडली भाग्य मिली पाने के बाद सौरिय लूत्रा याने की वजीर अली को एक एहम भूमिका में दिखाया जा रहा है जिसके बाद ये काभी सुधिक्यों में बने हुए है सो आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं इनके लाइफ से जुरी कुछ अंचानी बात है कैसे वजीर ने स्ट्रगल करने के बाद एक सक्सेस्फिल एक्टर बन पाए और इन्हें किन-किन मुश्किलों से होकर गुचरना पड़ा ऐसे ही इनके लाइफ से कुछ अंचानी बात है जिससे आप अभी तक अंचान होंगे अगर आप ये सब जानना चाहते हैं सो फ्रेंट साप इस वीडियो पर एंड तक चरूर बने रहें क्वजीर का जवन महाइदराबाद में एक मिडिल क्लास फेमली में हुआ था और इनका पालन पोचन इनकी माने अकेले ही किया है बात करे इनके अर्ली लाइफ की तो विजीर वज़पन से काफे शैतने मिजज के रही है और उन्हें हरकते करना इधर उधर भागना खेनना सबी को परेशान करना काभी पसंद है खास करके वो अपनी मम्मी को हमेशा तंग करते रहते हैं वजीर अपने बच्पन के यादों को ताचा करते भी बताते हैं कि वो बहुत सरारती थी थे और उन्हें पढ़ने लिखने में कभी उतना मज़ा नहीं आया और वो हमेशा अपने क्लासिस भी बंग किया करते थे और वो एक एबरेज इस्टूरेंट ही रही है उन्होंने अपने स्कूलिंग पठाई चीरेक इंटरनेशनल स्कूल, सेंट जोस पबलिकी स्कूल और ग्लैंडल अक्याडमी स्कूल से कम्पलीट किये हैं इसके बाद उन्होंने सेंट मेरी कॉलेज हैथराबाद से ही अपना क्राजूशन कम्पलीट किया है वहीं आपको बता दे वजीर अपने क्लासिस भंग करके फुटबॉल खिलने पहुचा करते थे अपने स्कूल दिनों में और उन्हें फुटबॉल खिलना काफी पसंद है साथ इसाथ उन्हें स्केटिंग और साथ इसाथ स्विमिंग का भी काफी शौक है वहीं आपको बता दिये नेशनल लेबल के पास्केटबॉल खिलाडी रह चुके हैं वजीर बताते हैं कि बचपन से उन्हें कही न कहीं एक्टिंग से लगा होता और उन्हें एक्टिंग एसा लगता था जैसे उन्हें अपनी ओर घीचा चला आता है यही रीजन था कि वो अपने जटडिस कम्लिट करने के बाद मुंबई पहुंचे अपने एक्टिंग को अपने पैशन बनाने के लिए जिहां दोस्तों और मुंबई आने के बाद उन्होंने मौडलिंग से अपने करियर के शुरुवात की और साल 2017 में इन्होंने MTV के पॉपलर रियालिटी सो रूडिस राइजिंग एंडिस प्लिट्स विला सीजन 10 में पाटिशुपरेट लिये थे और यहीं से इनका जर्णी स्टार्ट हो गया इसके बाद साल 2018 में ये MTV के एक और रियालिटी सो एस ओफ इस पेस में नजर आए और करेंटली ये सीरियल गुंडली भागया में लीप आने के बाद सुरिय लूथरा के क्यारेक्टर में नजर आ रही है और इस सीरियल से इनको काफी पॉपलारिटी मिल रही है इस सीरियल में आने के बाद मानो वजीर की किसमती चमक गई है जी हाँ दोस्तों जहां अभी देखो सुरिय लूथरा का ना चर्चा में बना हुआ है और यहीं से इनका टर्निंग पॉइंट स्टार्ट हो चुका है इससे पहले यह कभी लाइम लाइट में नहीं आए लेकिन जब से इस सीरियल के हिसा बने है तब से इस सुर्कियों में बने हुए हैं वहीं आपको बता दे इनकी सोसल मीटिया प्लैटफॉर्म पर भी अच्छी खासी फैन पॉल रही है जहां पर यह आए दिन अपने फोट करें शेयर करें और इसी तरह की डियर सारी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब स्विरूर करें